कि अब फिर्वेडरी वन देश रेल्कम बैग तु माइव यूट्यूब चैनल तो यह बात ऐसी है कि आप अपने हैंड सेनिटाइज कर सकते हैं अपने कपड़े अपने कर सकते हैं पर कि आपने वाइट अनिटाइज करी है हुआ कुछ लोग यह कहेंगे कि हाँ वाइक वाश करके हम उसको सेनिटाइज कर सकते हैं पर कि आप डेली बाइक वाश कर सकते हैं क्योंकि एक बाइक वाश में एक लिस्ट आपकर 20 लिटर लगता ही लगता है अब मैं रहता हूं कालपी में तो यहां पे जो मार्केट है वो सुभे 8 बज़े से लेके 12 बज़े तो मुझे काम से जाने ही पड़ता है और डेली में अपनी बाइक भार लिकालता हूं लेकिन में डेली अपनी बाइक को भार जाने से पहले से जरूर करता हूं कैसे तो आज इस वीडियो में आपको यहीं बताने वाला हूं कि आप बीस रुपे में अपनी बाइक कैसे सानिटाइस कर सकते है तो बाइक के पास चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं तो सेनिटाइजर बनाने के लिए हमें चाहिए टैटॉल और एक स्प्रे बॉटल और उसमें आप 300-400 एमल पानी ले लीचे अगर आपके पास ये स्प्रे बॉटल नहीं है तो जाधा तर सबके घर में कॉल इन या फिर सोप डिस्पेंसर रहता ही है तो आप उस बॉटल का भी यूज कर सकते हैं इसके बाद पानी में डेटॉल एड़ करती है बॉटल पे कैप अच्छे से टाइट करने के बाद इसको अच्छे से शेक कर दी है और आपका सैनिटाइजर रेड़ी है तो सैनिटाइजर को हम सबसे पहले स्प्रे करेंगे बाइक के उन पार्ट्स पे जो कि हमारी बॉड़ी से सबस्यादा कॉंटेक्ट में आते हैं जिसमें सबसे पहले आता है हैंडल तो सबसे पहले हम इसको स्प्रे करेंगे हैंडल बार के उपर क्योंकि हमारे हैंड सबसे आदा कॉंटेक्ट में हैंडल के साथ ही आते हैं और दोनों साइट पर अच्छे से आपको स्प्रे करना है, ताकि कोई भी जगे सूखी ना रह जाए। फिर बारी आती है टैंक की, टैंक को भी अच्छे से सेनिटाइज कर दीजे, क्योंकि हमारी जो थाइज हैं, वो टैंक के साथ पर्मनेंट कॉन्टेक्ट में रहती हैं, और उसके बारी आती है सीड की। तो मेन पार्ट्स को सेनिटाइज करने के बाद अब बारी है पूरी बाइक को सेनिटाइज करने की तो पूरी बाइक को सेनिटाइज करने के बाद भी मेरे पास इतना भी सेनिटाइजर बाकी है कि मैं एक पर फिर से अपनी बाइक को वापिस से सेनिटाइस कर सकता हूँ और इस सेनिटाइजर को आप और भी जगे भी यूज़ कर सकते हैं जैसे कि आपके डोर के हैंडल्स हो गए या फिर स्टेरकेस के आपकी रेलिंग्स हो भी तो वहाँ पर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं होब आपको यह सिंपल एंशॉट वीडियो पसंद आया होगा और अगर यहां तक देख लिया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करो कमेंट करके अपने सजेशन्स दो वीडियो को शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करो